दोस्तों नमस्कार, मैं हूं दीपक और स्वागत है आपका EDU BAGICHA पे। तो दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे बिहार स्पेशल के श्रृंखला को आगे बढ़ाते हुए बिहार की नदियां के बारे में। तो बिहार की नदियों को समझने के लिए बेसिक तौर पे हम अगर उसको मैप पर समझ जाएं तो वो ज़्यादा बेनिफिट होगा और ज़्यादा लंबे समय तक वो याद भी रहेगा। तो आइए देखते हैं, ये बिहार का मैप है। ये बिहार का मैप जो है इसके ठीक बीचों बीच गंगा नदी पार करती है। ठीक बीचों बीच क्या करती है, गंगा नदी पार करती है और बिहार को दो भागों में बांटती है, उत्तर बिहार और दक्षिण बिहार। ठीक है, और एक बिहार की मैप को एक इसके ढाल के बारे में अगर हम बात करें तो बिहार की जो ढाल है वो है, अगर ऐसे बिहार है तो इसका अपर साइड और लोअर साइड दोनों उठा हुआ है और बीच वाला जो पोर्शन है वो क्या है, बीच वाला पोर्शन जो गड्ढा नुमा है। ठीक है, यानी दोनों तरफ से ढाल है, ऐसे दोनों तरफ से ढाल है। तो देखिए ये गंगा के मैदानी भाग ये जो है इसके ऊपर वाला नॉर्थ बिहार हो जाएगा और नीचे वाला साउथ बिहार हो जाएगा। बात करें गंगा की टोटल लंबाई की तो गंगा की कुल लंबाई 2525 किलोमीटर है। ठीक है, जो गंगोत्री से चलकर और बंगाल की खाड़ी में जाकर विलीन होती है। लेकिन अगर हम बिहार की बात करें कि नहीं बिहार में कितनी गंगा की लंबाई है, तो बिहार में 445 किलोमीटर लंबी गंगा नदी है। जो बिहार में यात्रा पूरी करती है वो 445 किलोमीटर की करती है। तो ठीक है, ये गंगा बीचों बीच बिहार को दो भागों में बांट दी। अब हम नॉर्थ बिहार और साउथ बिहार के नदियों के बारी बारी से समझेंगे। तो देखिए सबसे पहले हम नॉर्थ बिहार के कुछ नदियों को समझने से पहले इसको हम दो तरह के बातों से समझेंगे, एक हिमालयन नदी और दूसरा पठारी नदी। यानी कि नॉर्थ बिहार में आने वाली जितनी सारी नदियां हैं वो सभी हिमालयन नदी होंगी। चूँकि उत्तर में नेपाल है और नेपाल में हिमालय है, तो ये सारी नदियां जो इधर से आती है वो सब हिमालय से आती है, तो हिमालय से आने के चलते उसका नाम हिमालयन नदी हो गया। और इधर साउथ से मतलब झारखंड से और इधर से जाने वाली नदियां जो है वो पठारी नदी है, जैसे छोटा नागपुर पठार वगैरह से इधर से निकल के जाती है तो उसको हम लोग पठारी नदी कहते हैं। अब हिमालयन नदी और पठारी नदी में एक खास बात यह है कि हिमालयन नदी सदानीरा नदी होती है। सदानीरा नदी का तात्पर्य ये होता है कि उसमें वर्ष भर जल रहता है, जबकि पठारी नदियाँ सदानीरा सदानीरा नहीं रहती है। यहाँ सिर्फ वर्षा ऋतु में ही यहाँ की नदियों में जल भरे होते हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले यहाँ अयोध्या से होते हुए एक सरयू नदी आती है और बिहार में कुछ यूपी के साथ बॉर्डर बनाते हुए और यहाँ सारण के पास आकर गंगा नदी में समाहित हो जाती है। तो यहाँ इसका नाम है सरयू नदी, लेकिन जब ये बिहार में आती है तो इसी नदी का नाम हो जाता है घाघरा नदी। ठीक है, अब हम घाघरा नदी को देख लिए, ये यूपी के बॉर्डर से, चूँकि इधर यूपी है, इधर पश्चिम बंगाल है, इधर नेपाल है, उधर इधर झारखंड है, तो यूपी के साथ कुछ दूरी तक ये सीमा भी बनाती है, एक बॉर्डर का भी निर्माण करती है। चलिए बात करें दूसरी नदी, तो दूसरी नदी जो यहाँ पश्चिमी चंपारण के साथ यूपी के साथ सीमा बनाती हुई और आकर के यहाँ पटना में सोनपुर के पास आकर गंगा में मिल जाती है। और ये आती है नेपाल से, लेकिन पश्चिमी चंपारण और यूपी का जो बॉर्डर है उस बॉर्डर लाइन को भी कुछ दूरी तक बनाती है और आकर के पटना के सोनपुर में मिल जाती है। और इसी नदी का हम लोग कहेंगे कि ये नदी है गंडक नदी, गंडक नदी। बात करें अगला नदी क्या, तो ये पश्चिमी चंपारण जिले से ही निकलती है और ऐसे होते हुए और आकर के ये यहाँ मिल जाती है। ठीक है, अब देखते हैं इसका नाम है बूढ़ी गंडक। बूढ़ी गंडक क्यों पड़ा जी इसका नाम? बूढ़ी गंडक कहने का तात्पर्य यह है कि पहले वो मार्ग गंडक नदी का हुआ करता था, लेकिन गंडक अपने पानी के वेग की प्रवणता के चलते, अत्यधिक प्रवणता के चलते वो अपनी रास्ता दूसरा बना ली और वो जो पुराना रास्ता बच गया उसमें सोमेश्वर की पहाड़ियाँ से जल भरनी शुरू हो गई और वे एक नदी का निर्माण हो गई कर गई। इसी नदी को हम लोग बूढ़ी गंडक कहते हैं, इसीलिए इसका नाम हो गया बूढ़ी गंडक। अब देखते हैं कि बूढ़ी गंडक के बाद <clears throat> यहाँ पे एक नदी आती है जो बागमती के नाम से जानी जाती है और इधर चली जाती है। फिर एक कमला नदी यहाँ से आती है, वो भी इधर चली जाती है। और यहाँ से जब कोसी नदी आती है तो कोसी नदी में ये दोनों नदियाँ जाकर मिल जाती है। यानी ये नदी हो गई कोसी नदी और ये हो गई कमला और ये नदी हो गई बागमती। ठीक है, और कोसी नदी जो है इतनी इसमें पानी की वेग प्रवणता इतनी अत्यधिक होती है कि ये हमेशा अपना मार्ग बदलती रहती है, इसीलिए इसको मार्ग बदलने के नाम से भी जानते हैं। और दूसरी बात, ये बिहार की शोक या बिहार का दुख इसको कहा जाता है, क्योंकि ये अत्यधिक बाढ़ लाती है, अत्यधिक मतलब भयावह स्थिति हो जाता है जब इसमें बाढ़ आती है, ठीक है। और यहाँ एक सबसे लास्ट में एक महानंदा नदी आती है और आकर के यहाँ गंगा में विलीन हो जाती है। और ये महानंदा, महानंदा नदी जो है दार्जिलिंग ज़िले से, पश्चिमी बंगाल के जो दार्जिलिंग ज़िला है वहाँ से निकलती है और आकर गंगा में समाहित हो जाती है। इस तरह हम अगर देखेंगे तो उत्तर बिहार की ये सभी नदियाँ जो है वो अपने बाढ़ के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। उत्तर बिहार की ये जितनी सारी नदियां हैं इसमें सदानीरा नदी है चूँकि, तो इसमें बाढ़ अत्यधिक होते हैं, तो उत्तर बिहार अपने बाढ़ के नाम से जाना जाता है, जबकि दक्षिण बिहार सूखे के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अब देखते हैं दक्षिण बिहार के कुछ नदियों को। तो सबसे पहले ये नदी एक यहाँ से आती है, बिहार के यूपी के साथ बॉर्डर बनाते हुए आती है और यहाँ बक्सर के पास आकर मिलती है, ठीक है, चौसा के पास। तो इस नदी को हम कहेंगे कर्मनाशा नदी, कर्मनाशा नदी। और इस नदी के बारे में एक तथ्य कहा जाता है कि कर्मनाशा नदी में जो व्यक्ति नहा ले उसके सभी कर्मों का नाश हो जाता है, ऐसा माना जाता है। जैसे गंगा के बारे में माना जाता है कि गंगा एक पवित्र नदी है और इसमें नहाने से आ, मतलब जितने भी पाप हैं सभी धुल जाते हैं। ठीक वैसे ही कर्मनाशा के बारे में एक कहावत है कि कर्मनाशा में जो भी कोई नहा ले तो उसके सभी कर्मों का नाश हो जाता है, यानी इस कर्मनाशा नदी को अपवित्र नदी के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब देखते हैं कि एक नदी आती है इस दक्षिण बिहार से, दक्षिण बिहार से होते हुए, यानी कि अमरकंटक की पहाड़ी जो मध्य प्रदेश में है वहाँ से आती है और झारखंड को पार करते हुए बिहार में प्रवेश करती है। और ये नदी सीधे आकर के पटना में मिलती है दानापुर के पास, यानी कि कोइलवर के पास, पटना में कोइलवर के पास मिलती है। और इसी नदी का नाम है सोन नदी, सोन नदी नाम है। और तीसरी नदी जो है वो तीसरी नदी हम देखेंगे तो वो आती है आपको, ये भी आ, मतलब मध्य प्रदेश से ही आती है, लेकिन ये जो है ये सीधे आती हुई पटना के यहाँ फतुहा के पास मिलती है। पटना में एक फतुहा जगह है और फतुहा के पास गंगा में मिलती है और उस नदी का नाम है पुनपुन नदी। तो इस प्रकार हम देखेंगे कि पटना जो कि बिहार की एक राजधानी है वो इधर से आ गई गंडक नदी, यहाँ से चला गया पुनपुन नदी और इधर से आ गया सोन नदी, यानी सोन, पुनपुन, गंडक और गंगा, यानी कि चार नदियों के संगम पर अगर कोई शहर है तो वो है हमारा पटना। यानी कि ये पटना जो है चार नदियों के संगम पर स्थित है। फिर आगे देखते हैं तो एक नदी है गया से होते हुए यहाँ आती है जिसको हम लोग फल्गु नदी कहते हैं।
फल्गु नदी में कुछ ए, मतलब क्या है, फल फल्गु नदी नदी को हम लोग निरंजना नदी के नाम से भी जानते हैं। और ये नदी इतनी इम्पोर्टेंट है कि गौतम बुद्ध, जो भगवान बुद्ध थे, उनको फल्गु नदी के किनारे ही ज्ञान प्राप्त हुआ। और दूसरी एक और तथ्य है इसके बारे में कि हिंदू समाज में पित्तर का पिंड भी यहाँ पे दिया जाता है। चलिए एक और नदी है यहाँ पे क्यूल नदी। तो क्यूल में वर्ष भर पानी नहीं होता है, वह सिर्फ वर्षा ऋतु में पानी होती है, जो लखीसराय के आसपास में आकर गंगा से मिलती है, इसको क्यूल कहेंगे। और एक लास्ट नदी है अजय नदी, तो अजय नदी यहाँ से जाकर के गंगा में मिल जाती है। तो इस तरह से हम देखेंगे कि दक्षिण भारत की भी कुछ विशेष नदियों के बारे में देख लिए, उत्तर बिहार उत्तर बिहार के भी कुछ नदियों को हम लोग जान गए और दक्षिण बिहार के भी नदियों के बारे में जान गए। और भी छोटी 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 बड़ी बहुत सारी नदियां हैं, तो सब नदियों के बारे में तो नहीं, तो सब सहायक नदी हैं, छोटी नदियां हैं, लेकिन मेन मेन जो नदी है जिससे प्रश्न पूछते हैं वो सभी को हम लोग मैप के थ्रू देख लिए। अब हम एक चार्ट के माध्यम से देखेंगे कि वो नदियां हैं, उसके उद्गम स्थान कहाँ है, ये एग्जाम में पूछे जाते हैं। फिर उसके मुहाने कहाँ है, मुहाने का मतलब हुआ वह कहाँ जाकर विलीन होती है, कहाँ जाकर किसमें मिलती है, उसी जगह को मुहाना कहते हैं। और फिर देखेंगे कि उसके संबंधित मुख्य तथ्य क्या है, मतलब मुख्य बिंदु क्या है, उसको देखेंगे। तो ठीक है, बने रहिए आप EDU BAGICHA के साथ। और उत्तर बिहार की जितनी भी नदियां हैं जिसको हम हिमालयन नदी का संज्ञा दिए थे, उसी नदियों के बारे में हम देखेंगे, उसके उद्गम केंद्र को देख रहे हैं, मुहाना और उससे जुड़े कुछ प्रमुख तथ्य को देखेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम गंगा की बात करें तो गंगा जो कि गंगोत्री यानी उत्तराखंड से गंगोत्री नामक स्थान से निकलती है और सीधे बंगाल की खाड़ी में जाकर विलीन होती है। बात करें कि गंगा जो है बिहार में कहाँ से प्रवेश करती है, तो बिहार में ये चौसा के पास से प्रवेश करती है, यानी कि बक्सर के पास। चौसा बक्सर के पास ये बिहार में प्रवेश करती है और बिहार में टोटल 445 किलोमीटर की यात्रा पूरी करते हुए बंगाल की खाड़ी में जाकर गिरती है। और गंगा नदी की टोटल लंबाई की बात करें तो 2525 किलोमीटर है, जिसको भारत की एक बड़ी नदी की लंबी नदी की संज्ञा दी जाती है। दूसरी नदी है घाघरा, जो कि सरयू के नाम से उत्तर प्रदेश में जानी जाती है। बिहार में ये यूपी के साथ सीमा बनाते हुए प्रवेश करती है और ये नामचा श्रेणी तिब्बत से निकलती है, तिब्बत से ये निकलते हुए आती है और हमारे सारण में यानी कि छपरा जिला में आकर गंगा से मिलती है। और ये बिहार में टोटल तिरासी किलोमीटर की सफ़र तय करती है। ठीक है, अब देखते हैं गंडक नदी के बारे में, जो कि नेपाल से निकलने वाली एक प्रमुख नदी है और यह पटना में सोनपुर नामक जगह, जो कि विश्व पशु मेला है, तो ये सोनपुर में गंगा नदी में आकर समाहित हो जाती है। और इस गंडक नदी पे एक डैम बना हुआ है। और याद रखिएगा कि बिहार में टोटल तीन ही ऐसी नदियां हैं जिस पे डैम का निर्माण हुआ है। एक गंडक है, दूसरा कोसी है और तीसरा सोन नदी है। उसके बारे में भी हम आगे देखेंगे। तो देखिए इस पे एक डैम बना हुआ है जो कि भैंसा लोटन डैम या वाल्मीकि नगर बैराज के नाम से जाना जाता है। इसमें टोटल 36 खंभे हैं, जिसमें 18 खंभे भारत सरकार के क्षेत्र में है और 18 खंभे जो है नेपाल के क्षेत्र में है, लेकिन इसकी टोटल खर्चा भारत सरकार उठाई थी। तो भैंसा लोटन डैम है और ये टोटल 260 किलोमीटर बिहार में सफ़र तय करती है। और इस गंडक नदी को अन्य भी नदियों के नाम से जानते हैं, जैसे शालिग्रामी नदी, गंडकी नदी और नारायणी नदी। शालिग्रामी कहने का मतलब है कि शालिग्राम का एक पत्थर, गोल गोल खूबसूरत पत्थर होता है शालिग्राम का पत्थर, वो पत्थर इसी नदियों के जल में मिलते हैं, इसीलिए इसका नाम शालिग्रामी नदी भी पड़ गया। चलिए गंडक को भी हम देख लिए। अब आते हैं बूढ़ी गंडक के बारे में, जो कि पश्चिमी चंपारण के सोमेश्वर की पहाड़िया से निकलती है और यह सीधे चलते हुए खगड़िया में जाकर गंगा जी से मिल जाती है। खगड़िया डिस्ट्रिक्ट में जाके गंगा में विलीन होती है और ये टोटल 320 किलोमीटर की सफ़र तय करती हुई। और ये सबसे बड़ी चीज़ है कि बिहार से निकलने वाली नदियां हैं। बिहार से बहुत कम ही नदियां निकलती हैं, जिसमें एक ये भी है बूढ़ी गंडक, जो बिहार से ही निकलती है और 320 किलोमीटर की सफ़र तय करती है। अब देखते हैं कोसी नदी, जिसके बारे में इस पर भी एक डैम है। डैम डैम वाला ये भी है, डैम वाला ये भी है। चलिए कोसी नदी जो सप्तकोशी गुसाई स्थान नेपाल से निकलती है और ये कुर्सेला में आकर गंगा जी से मिलती है। ये कुर्सेला बहुत इंपॉर्टेंट है। सिक्सटी फाइव फिफ्थ BPSC में ये बात पूछा था कि कोसी नदी बिहार में गंगा में कहाँ समाहित होती है, तो कुर्सेला में, जो कि कटिहार डिस्ट्रिक्ट में है, वहाँ पे आकर ये गंगा में से मिलती है। और इसको बिहार का शोक, बिहार का दुख या मार्ग बदलने वाली नदियों के नाम से जानते हैं। ये अपने बाढ़ के लिए कुख्यात है, ठीक है। अब देखते हैं महानंदा के बारे में। महानंदा जो बिहार के सबसे पूर्वी छोर पे है, उत्तर बिहार के सबसे पूर्वी छोर पे है। महानंदा जो कि महाभारत श्रेणी से निकलती है, पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग डिस्ट्रिक्ट से यह निकलती है और बिहार में आकर कटिहार में गंगा जी से मिलती है, कटिहार में, और वापस ये क्या करती है, फिर पश्चिम बंगाल में ये नदी चली जाती है। तो इस तरह से हम लोग उत्तर बिहार के मतलब जो मेन नदियां हैं उसको हम लोग देख लिए। अब हम दक्षिण बिहार के कुछ नदियों को चार्ट के माध्यम से देखेंगे। ये दक्षिण बिहार की नदियां हैं, जिसमें फर्स्ट में कर्मनाशा नदी के बारे में हम लोग पढ़े थे कि ये कर्मनाशा जो कि मैप पे हम लोग देखे थे कि ये उत्तर प्रदेश से बॉर्डर बनाती हुई बिहार में प्रवेश करती है और ये विंध्याचल की पहाड़ी यानी विंध्य की पहाड़ी से ये निकल कर आती है और बिहार में चौसा के पास आकर गंगा में विलीन हो जाती है। और इसके मुख्य बिंदु ये है कि इसे अपवित्र नदी के नाम से जाना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इसमें नहाने से मनुष्य के सभी कर्मों का नाश हो जाता है। तो चलिए कर्मनाशा के बारे में समझ गए। अब देखते हैं बिहार में दोनों ऑप्शन है, कर्मनाशा है कर्म को नाश करने के लिए और पाप को नाश करने के लिए गंगा है, यानी दोनों ऑप्शन है। ठीक है, चलिए अब सोन नदी की बात करें तो सोन नदी जो दक्षिण बिहार की एक प्रमुख नदी है, जो कि अमरकंटक की पहाड़ी से आती है, जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है। अमरकंटक की पहाड़ी वहां से निकल कर आती है और पटना के पास, दानापुर के पास कोइलवर है और उसी कोइलवर के आसपास में आकर ये गंगा में विलीन हो जाती है। और यह सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना है। हम लोग बात कर चुके हैं कि बिहार में तीन ही नदियों पे नदी घाटी परियोजना है, सोन, कोसी और गंडक। उसमें भी सबसे पुरानी नदी घाटी परियोजना अगर किसी नदी पे है तो वो है सोन नदी पे, जो डेहरी ऑन सोन रोहतास डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। ठीक है, अब देखते हैं आगे बढ़ते हुए पुनपुन नदी को। तो पुनपुन भी मध्य प्रदेश के पठारी भाग से निकल कर आती है, ये भी मध्य प्रदेश से आती है। तो एक और क्वेश्चन यहाँ से अगर जनरेट हो सकता है कि मध्य प्रदेश से आने वाली बिहार में कौन-कौन सी नदियां हैं। तो मध्य प्रदेश से निकल कर आने वाली बिहार में एक सोन नदी और दूसरा पुनपुन नदी होगी। तो ये मध्य प्रदेश से आती है और पटना के आसपास फतुहा में गंगा जी से आकर मिल जाती है। ठीक है, फतुहा में आकर गंगा से मिल जाती है। आगे देखते हैं फल्गु नदी, जिसको हम लोग निरंजना नदी के नाम से भी जानते हैं। ये निरंजना नदी या फल्गु नदी जो छोटा नागपुर पठार से निकल कर आती है और गंगा के टाल क्षेत्र में आकर गंगा से विलीन हो जाती है। और यहाँ पे भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति भी यहीं पे हो, हुई, हुई थी। और दूसरी बात कि हिंदुओं के पितरों का पिंड भी इसी नदी के किनारे दिया जाता है, जो गया में अवस्थित है। चलिए अब देखते हैं अजय नदी की बात करें तो अजय नदी जमुई से ही निकलती है, जो कि बिहार में है, जमुई से निकलती है। अब बिहार में निकलने वाली दो नदियां अभी हम लोग चर्चा कर लिए, एक बूढ़ी गंडक जो सोमेश्वर की पहाड़ी पश्चिम चंपारण में निकलती है, और दूसरी बात कि अजय नदी जो जमुई से ही निकलती है, यानी दोनों बिहार से ही निकलने वाली नदियां हैं और गंगा में आके समाहित हो जाती है और फिर ये पश्चिम बंगाल की तरफ चली जाती है। और लास्ट एक नदी क्यूल नदी देखेंगे। क्यूल नदी जो हजारीबाग झारखंड से निकल के आती है और ये पटना, ये सॉरी, ये लखीसराय में आकर के गंगा में विलीन हो जाती है। और इसके बारे में एक ख़ास बात यह है कि क्यूल नदी में हमेशा पानी नहीं होता है, जब वर्षा ऋतु के दिन आते हैं तभी इसमें पानी होती है, अदरवाइज इसमें पानी नहीं होती है। तो इस तरह से हम लोग देखें इस पे आधारित कुछ प्रश्न भी हैं, उसको भी हम अब हम इस मतलब नदियों के से रिलेटेड जो भी एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका एक कलेक्शन किया गया है, थोड़ा ही है बस एग्जाम्पल के तौर पे।
देख लेते
तो आइए देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन था जो सिक्सटी सिक्स BPSC में पूछा गया था। क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार में प्रवाहित होने वाली निम्न नदियों में उत्तर की ओर बहने वाली कौन सी नदी है, यानी दिशा पूछ रहा है कि उत्तर दिशा की ओर कौन सी नदी है। तो देखिए कमला, कमला तो उत्तर से दक्षिण की तरफ आती है, गंडक भी उत्तर से दक्षिण की तरफ आती है, बागमती भी उत्तर से दक्षिण की तरफ आती है और कोसी भी उत्तर से दक्षिण की तरफ आती है, यानी इसमें कोई नहीं है, इसलिए हम यहाँ टिक लगाएंगे कि इसमें कोई नदी नहीं है जो उत्तर की ओर बहती हो। ठीक है, सेकंड नंबर क्वेश्चन वो भी सिक्सटी सिक्स BPSC में ही पूछा गया था कि बिहार के निम्न प्रमंडल जोड़ों में किस जोड़े से गंगा नदी नहीं बहती है, गंगा नदी नहीं बहती है। तो देखिए दरभंगा और मुंगेर, दरभंगा मुंगेर के जो एरिया है उसमें गंगा नदी बहती है। तिरहुत और सारण में, सारण में तो खुद घाघरा आके उससे मिलती है तो सारण में बहती है। पूर्णिया और भागलपुर में भी गंगा नदी बहती है। कोसी और मगध की बात करें तो कोसी सहरसा वाला साइड है और मगध गया वाला क्षेत्र है, तो यहाँ पे गंगा नदी नहीं बहती है, तो इसमें घ नंबर आंसर होगा। तो इस तरह से क्वेश्चन घुमा के उसको प्रमंडल से जोड़ के भी पूछ सकता है, जो हम प्रमंडल की चर्चा कर चुके हैं पिछले वीडियो में। चलिए अगला क्वेश्चन था जो कि सिक्सटी फिफ्थ BPSC में पूछा गया था कि बिहार में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है। तो ये बात मैप से क्लियर होगा कि मैप में देखेंगे कि कौन-कौन सी जो डिस्ट्रिक्ट है वो गंगा के किनारे अवस्थित है। तो इस तरह से टोटल बारह जिले ऐसे हैं जो कि गंगा के किनारे स्थित हैं। ठीक है, आग, अगला क्वेश्चन वो भी सिक्सटी फिफ्थ BPSC से रिलेटेड है कि बिहार के किस जिले में गंगा नदी सबसे लंबी बहती है, यानी सबसे लंबी बहती है। तो अगर हम लोग मैप देखे होते हैं होंगे तो उसमें हमको पता होगा कि पटना का जो शेप है, पटना का इस तरह से थोड़ा लंबा शेप है पटना का, और बीचों बीच जब गंगा गई है तो ऑब्वियसली कि पटना में ही गंगा सबसे लंबी होगी, तो इस तरह से इसका आंसर हो जाएगा पटना में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि किस स्थान पर कोसी नदी गंगा से मिलती है। ये हम लोग, ये भी सिक्सटी फिफ्थ BPSC में पूछा गया है, हम लोग चर्चा कर चुके थे इसी वीडियो में कि कुर्सेला नामक स्थान पर जो कि कटिहार में स्थित है उसी में आकर के कोसी गंगा से मिलती है। अगला क्वेश्चन है कि त्रिवेणी नहर किस नदी पर स्थित है। अब देखिए नहर की बात है तो इसके अगले वीडियो में हम लोग नहर परियोजना और जितने भी मतलब डैम परियोजना वगैरह है, ठीक है, आ, मतलब झील है बिहार के, वो सब चीज़ कुछ की चर्चा करेंगे। इसमें देखिए त्रिवेणी नहर, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये हमेशा पूछता है, ये भी सिक्सटी सिक्स में पूछ जी त्रिवेणी नहर। तो त्रिवेणी नहर हमको पता है कि ये वाल्मीकि नगर बैराज से निकलती है, यानी कि गंडक नदी पे ये बनी हुई है। अगला क्वेश्चन पूछा था कि कौन सी नदी फतुहा में गंगा से मिलती है, तो हम लोग मैप में देखे थे कि फतुहा में जाकर के कौन सी नदी मिलती है, तो पुनपुन नदी जो कि दक्षिणी बिहार से निकल जाती हुई और पटना में फतुहा के पास आकर मिलती है। इस तरह से अगर हम लोग देखें तो एक भी क्वेश्चन छूटने वाला नहीं है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि ये सेशन आप लोगों को अच्छा लगा होगा। इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और दोस्तों को शेयर भी करें और इन्जॉय करते हुए पढ़ें और बने रहें EDU BAGICHA के साथ। धन्यवाद।